कैसे आसानी से हम बना सकते हैं मिट्टी का गनेशा घर पर यह बहुत आसान तरीका है इसके लिए हमें चाहिए होगा एक नियूस पेपर, तूद्पिक, क्ले और पानी हम क्ले के अलग-अलग हिस्सों के हिसाब से अलग-अलग पार्ट बनाएंगे इस तरह तो सबसे पहले हम बनाएंगे प्लाटफॉर्म यह प्लाटफॉर्म इसलिए है ताकि हम इस पे गनेशा को बिठा सके यह बहुत इंपोर्टन पार्ट है तो इसे आपको अच्छे से बनाना है और इसमें ही ज़्यादा से ज़्यादा आप क्ले यूस कीजेगा आप इसको स्ट्रेट बनाने के लिए एकदम सीधा बनाने के लिए पानी का इस्तमाल कर सकते है थोड़ा थोड़ा जैसे हातों पे बस छूक कर पानी आपको लगाना है बस हात गीला करना है और इस पे रगट देना है थोड़ा सा हलके हातों से इसके बाद हम लेंगे पेट के लिए एक गोल आकार में कले और उसके उपर थोड़ा सा इस आकार से हम कले लेगे यह उपर वाला पाट छाती के लिए है हमें इन दोनों भागों को एक बनाना है इसके लिए हम इसे आकार देंगे अच्छे से इस तरह आप उसको अच्छे से आकार दे सकते हैं यह सबसे important part है अगर यह गिर गया तो आपका सारा आकार गिर सकता है पूरा statue इसके लिए हम toothpick का इस्तमाल करके इसे base पे लगा रहे हैं जो platform आपने बनाया है उसके साथ हमेशा जुड़े रहने के लिए हमने toothpick का इस्तमाल किया है अब फिर से आप अच्छे से इसका आकार बनायेगा ताकि यह पेट और छाती का रूप ले ले इसके लिए आप हाथ गिले करके फिर से उसे अच्छे से आकार दीजे इसे हमें एक हिस्सा बनाना है देखे इस तरह आप गिले हातों से उसे अच्छे से आकार दे सकते है इसके बाद हम गनेश जी के पैर बनाएंगे गनेश जी के पैर बनाने के लिए थोड़ा क्ले लेके उसे रोल की तरह बनाना है आपको उसका जो लास्ट वाला पार्ट होगा जो निचला हिस्सा बस उसे आपको थोड़ा सा कम कले में लगाना है देखे इस तरह आप उसे चिपका देजे चिपकाने के लिए आपको फिर से गीले हातों से उसे मेन भाग के साथ रगड़ना है थोड़ा धीर हलके हातों से इस तरह आपने चिपका दिया फिर हम दूसरा पैर लगा देंगे अब गनेश जी के जो पैर के जो नाखून है उस पे हम पेंट करते हुए उनको आकार दे सकते हैं अभी हम बेसिक में बना सकते हैं इस तरह हमने दूसरा पैर भी चिपका दिया अब इसके बाद हम गनेश जी के हाथ बनाएंगे जो उनका राइट हैंड होगा जो आशिरवाद देने के लिए बना होगा उसे हम इस तरह बनाएंगे पहले स्ट्रेट लेके उसे थोड़ा मोट दे गया देखिए गीले हातों से आपको उसे जो मेन शरीर है उसे चिपका देना है बस थोड़ा-थोड़ा हलके हातों से रगड़ना है अब हम दूसरा हाथ जिसमें गनेशा लड़ू खाएंगे और हाथ में लड़ू रखेंगे वो भी लगा देंगे इस तरह देखे, अब वो लग नहीं रहा है तो इसके लिए आपको फिर से गीले हातों से उसको लगा देना है में पार्ट से जो की है उनका पेट और चाती अब हमने ले लिया एक गोल आका से जिसे हम उनका सर बनाएंगे ये भी बहुत स्टेबल बनाने के लिए हम इस पे तूत्पिक लगा के उनके में शरीर से लगा दे रहे है दाकि ये गिरे ना तो इस तरह नेक्स्ट हम इनके सून लगाएंगे तो सून आप ऐसे लेकर आप ध्यान रखेएगा कि सून का जो निचला पार्ट है जो लास्ट पार्ट है वो मोदक्या लड़ू के हाथ की तरफ जाए ताकि गनेशा अरे जो भी भोजन है वो खुशी से स्विकार कर रहे है ऐसा प्रतीत हो तो इस तरह आप मिला देंगे उस सून को अपने गनेशा के चेहरे के साथ आप फिर पानी से उसे स्मूध कर सकते हैं पूरे शरीर को आप पानी लगा लगा के उसे स्मूध कर सकते हैं अब हम कान लगाएंगे कान में यूज्विली एक पापड की तरह शेप देती हूँ चुटे चुटे पापड की तरह और फिर उसे लगा देती हूँ आप चाहे तो उसे शार्प एज़ेस भी दे सकते हैं तो इस तरह वो पीछे से भी दिखेगा दिखेगा अब हमने दोनों कान लगा दिये जरूरी नहीं है कि दोनों कान सेम हो आप चाहे तो दुसरा आकार दे सकते हैं अब हम आखों के लिए दोनों अंगूटे से दोनों हाथ के अंगूटे से थोड़ा दबा देंगे ताकि हमें अच्छे से आख बनाने में सहायता हो तीखे इस तरह अब हम उनके दाथ बनाएगे जो राइट सैट वाला दाथ है वो पूरा दाथ है तो इसे हमें कौन का आकार देके उसके ट्रंक के नीचे लगा देंगे उनकी जो सून्ड है उसके नीचे लगा देंगे जो लेफ्ट वाला दाथ है वो छोटा दाथ है जो कट गया था तो वो हम लेफ्ट साइड में लगा देंगे देखिए अब इस तरह दिखेगा आपका गनेशा अब इसमें बस एक चीज मिसिंग है वो है उनकी पगड़ी लेकिन उससे पहले हम इसे पूरी तरह स्टेबल कर देंगे क्योंकि यह आल्मोस्ट कम्प्रीट है देखिए पानी से आप जितना गिले हाथ से सारे बॉड़ी पार्ट को मिलाने की कोशिश करेंगे उतना अच्छा होगा ताकि वो हमेशा जुड़े रहे अगर कहीं भी आपको लग रहा है कि कोई भी बॉड़ी पार्ट तूट रहा है तो उस जगा पे आप पानी से हलके हाथ से उसे रगट दीजेगा तो वो वापस जुट जाएगा अब आप देख सकते हैं कि पीछे ऐसे दिख रहा है तो हमें इसको भी स्टेबल करना है तो हम थोड़ा थोड़ा क्ले लेकर ये सारी जगा पे लगा देंगे ताकि ये अच्छे से दगे देखे इस तरह हम गीले हाथ से क्ले लेकर उसे अच्छे से स्टेबल बना दे थोड़ा थोड़ा ही क्ले लीजेगा तक कि आपको समझ आ जाएगा कि कहां कहां जरूरत है कि कभी कभी क्या होता है कि हम लोग अगर पीछे का बाग ऐसे ही छोड़ देंगे तो हो सकता है कि कोई भी एक पार्ट गिर जाए तो इसके लिए हमें स्टेबल बनाने हम बहुत इंपोर्टन्ट है तो इसी तरह हम गीले हाथ से उसे अच्छे से बना देंगे गीले हाथ से बनाने से वो स्मूध हो जाता है और एक पार्ट की तरह लगता है पूरा एक शरीर की तरह लगता है, ऐसे नहीं लगेगा कि आपने अलग-अलग लगाया है अब हम उनकी पगड़ी बनाएंगे, आप चाहिए तो अपने आकार का, अपने पसंद का कोई भी ताज बना सकते है, पगड़ी बना सकते है, अपनी मर्जी से यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से अपनी एक पगड़ी बनाई है, पहले मैंने छोटे-छोटे करके छोटे-छोटे रोल्स ले लिए है और एक-एक करके लगाया है यह मेरा पहला रोल है इसके उपर मैं दूसरा रोल लगाओगी फिर तीसरा कुल मिलाक के तीन रोल्स लगा दूँगी बहुत हलके हातों से कीजेगा इस तरह मेरी पगडी बन गई देखे इस तरह पूरा गनेशा तयार हो गया अब हम इसे कलर करेंगे तो कलर करने के लिए मैंने स्प्रे लिया है क्रीम कलर का स्प्रे लिया है जो आपको 200 रुपे में कोई भी मार्केट स्टोर में आजराम से मिल जाएगा अगर आपके पास ये नहीं है तो आप सेम कलर का या क्रीम कलर का वाटर कलर भी ले सकते है पर स्प्रे से लगाने में आसानी होती है स्प्रे लगाने के बाद आपको कुछ देर तक उसको सुखाना पड़ेगा इसके बाद हम लाल कलर से इनकी धोती रंग देंगे मैंने यहाँ लाल कले लिया है आप चाहे तो पीला या ओरेंज ग्रीम कुछ भी ले सकते हैं अपने पसंद का तो हमने दोती अच्छे से रंग दी है और पगडी भी मैंने सेम कलर की की है ताकि मैचिंग हो जाए हो सकता है कि स्प्रे के वज़े से थोड़े थोड़े डॉट्स आ जाए क्योंकि वह स्प्रे थोड़ा इलास्टिक टाइप का होता है तो फिर आपको यह लाल कलर रगडते रहना है उस पर जादा कलर का यूज नहीं होगा बहुत कम ही लगता है इसके बाद हम काले रंग से प्लाटफॉर्म को कलर करेंगे जो उनका बेस है अच्छे से हम उनको कलर कर देए थोड़े थोड़े छीटे आ जाते हैं स्प्रे के वज़े से कि स्प्रे का कलर और उपर आके थोड़े थोड़े डिखता है तो इसके लिए आपको बस जो आपका कलर है जैसे मैं अभी काला कर रही हूँ उसे आपको अच्छे से लगाना है इसके बाद मैं सफेद कलर ले रही हूँ ये सफेद कलर गनेशा के दातों के लिए है सफेद कलर आपको थोड़ा जादा लगाना पड़ेगा क्योंकि क्रीम कलर के वज़े से सफेद कलर उतना उठके नहीं दिखता है तो अगर आप जादा लगाएंगे तो अच्छे से दिखेगा देखे हमारी पगड़ी रेडी हो गई है अब हम आग बनाएंगे सबसे पतला ब्रश लीजेगा तो मेरे पास यही सबसे पतला ब्रश था तो इससे मैंने सबसे पहले उनके आइब्रोज बनाएं और उसके बाद जो नीचे वाला आख है जो आख बनाएंगे हम उसका बस मैंने उपर वाला पार्ट बनाया मतलब बस पलको वाला लाइन बनाया है देखे इस तरह बस आपको ये दो चीजी बनाने हैं दोनों तरफ बना दीजे क्योंकि हम लोग जो में आख है उसके लिए हम कुछ और यूज़ करेंगे ताकि वो और उभर के देखे देखे मैंने दोनों तरफ बना दिया है इसके बाद मैंने कोशिश की है कि थोड़ा सा सफेद रंग कर दूँ ताकि जो आई बॉल से वो अच्छे से दिखे तो दोनों तरफ मैंने थोड़ा सा सफेद रंग से रंग दिया है अब मैंने उनके माथे पर ओम बनाया है आप चाहिए तो कुछ और भी साइन्स बना सकते हैं जैसे त्रिकौन या शिवजी की तरह इसके बाद मैंने लड़ू को भी रंग दिया है सून पर मैंने लाल रंग से लाइन्स बना दिये है ताकि उनके stretches दिखे और उनके नाखूनों पर जो पैर और हाथ के नाखून है उस पर भी लाल रंग दिया है और ये मैं जनेवू लगा रही हूँ कोई भी धागा ले लिजेगा आप और उस पर लगा दिजे इस तरह आप जनेवू को वाइट कलर में रंग भी सकते हैं तो मैंने आपको जैसे कहा था कि आखों के लिए आप sticker यूज़ कर सकते हैं ताकि वो उभर गया जाए मैंने यहां काला sticker यूज़ किया है तो आप भी same यूज़ कर सकते हैं देखिए इस तरह हमेरे प्यारी गनेशा रेडी हो गए है आपको अगर मेरा चैनल पसंद आया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए